जासी में एक महिला ने फासी लगा कर आत्मत्या कर ली वह बिमारी से परिसान रहती थी आपको बता दे पती के मंदिर जाने के बाद उसने अपनी बच्चीयों को खेलने के लिए बाहर बेज दिया जिसके बाद उसने या कदम उठाया वहीं पुलिस ने शवक को मोर्चरी में रखाया है आपको बता दे कि चिरगाउं थाना चेतर के पूरा नान्द गाउं निवासी इंद्रा देवी उर्फ सिवकुमारी हाउस वाइफ थी पती विनोत कुमार ने बताया कि पतने इंद्रा देवी भीमार रहती थी इसको लेकर काफी परेसान भी थी वहीं मंदित पर कीरतन में सामिल होने के लिए चला गया जिसके बाद इंद्रा ने बच्चियों को खेलने के लिए घर से बाहर भेज दिया वहीं कुछ देर बाद सबसे छोटी 6 साल की बेटी घर पहुची तो मां फंदे पर लटकी थी उसने बाहर आ इंद्रा की शादी को 18 साल हो चुके है और उनकी पांच बेटियां भी है बड़ी बेटी का रिस्ता भी तैय हो चुका है जिसकी अगरे साल साधी होनी थी वहीं मां की मौत के बाद घर में कोहरा मच गया बेटियों का रोडों कर बुरा हाल है पुर्य रिपोर्ट आई पिय है जजा ठाद इंद्मोर्ट आईडियां लोड़ी साल है जिसकी अजाद की शी अ़लब